Hello friends, this is Varsha, welcome back to Varsha's Academy. Hostel warden के एग्ज़ाम में आपका जो ICT ACTS &ADMINISTRATIVE APTITUDE का पार्ट है, उनके कंबाइंड थर्टी क्वेश्चंस की ये प्रैक्टिस सेट स्टार्ट हुआ है। कल आप लोगों ने जो सेट देखा है लैंग्वेज कॉम्पिटेंसी टेस्ट का, उसमें थर्टी क्वेश्चंस लिए गए थे, जिसमें ट्वेंटी क्वेश्चंस आपके हिंदी के थे एंड टेन क्वेश्चंस इंग्लिश के थे। ठीक है, वो भी जो सीरीज़ है वो भी बहुत इंपॉर्टेंट है। एक दिन आपका लैंग्वेज कॉम्पिटेंसी टेस्ट होगा एंड नेक्स्ट डे आपके ICT ACT & ADMINISTRATIVE APTITUDE के थर्टी क्वेश्चंस होंगे। ठीक है, ये प्रैक्टिस सेट वन है। चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए एंड जो नए स्टूडेंट्स हैं वो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। ओके, स्टार्ट करते हैं वीडियो। पहला क्वेश्चन है कि डब्ल्यू एल ए एन का अर्थ है, W L A N stand for. तो हिंदी वाले जो स्टूडेंट्स हैं वो इंग्लिश में ज़रूर देखें, स्पेलिंग लिखकर ज़रूर देखिएगा। वायरलेस लोकल एरिया नेटवर्क, क्या होगा इसका राइट ऑप्शन? राइट ऑप्शन है डी। ओके, क्वेश्चन नंबर टू, डैश का अर्थ है कि आप कहीं भी कनेक्ट करने में सक्षम होंगे जहां अन्य संगत वाईफाई उत्पाद है। मतलब आपको कहीं पर भी ऐसा वाईफाई प्रोडक्ट मिल जाता है तो वहाँ पर आप उसको इंटरनेट को कनेक्ट कर सकेंगे। तो इसका राइट ऑप्शन क्या है? वाईफाई ऑथेंटिकेट, ऑथराइज्ड या वाईफाई सर्टिफाइड। तो इसका जो राइट ऑप्शन है वो सी है। जहाँ पर भी वाईफाई सर्टिफाइड मिलता है वहाँ पर आप कनेक्ट करने में सक्षम होंगे। ठीक है, क्वेश्चन नंबर थ्री देखते हैं। निम्नलिखित में से कौन इंटरनेट का जनक था? जनक था मतलब इसके बाद में इंटरनेट सब जगह, अ, इंटरनेट का यूज़ होने लगा। इसका जो राइट ऑप्शन है वो है अर्पानेट। ओके, क्वेश्चन नंबर फोर है, पहला ग्राफिकल वेब ब्राउज़र कब और कौन सा था? तो ये नाइनटीन नाइन्टी थ्री में एन सी एस ए मोज़ेक था। इसको नोट कर लीजिएगा, जितने भी फैक्चुअल क्वेश्चंस हैं उनको ज़रूर आप अलग से नोट्स बनाकर नोट ज़रूर करिए। क्वेश्चन नंबर फाइव है, इंटरनेट एड्रेस को डैश के रूप में जाना जाता है। तो किसके रूप में जाना जाता है? वेब पते, वेबसाइट, यूआरएल, डब्ल्यू डब्ल्यू डब्ल्यू। तो देखिए यूआरएल की फुल फॉर्म क्या होती है? Uniform resource locator, and W W की फुल फॉर्म होती है वर्ल्ड वाइड वेब। ओके, तो इसका जो राइट ऑप्शन है वो सी है। इंटरनेट एड्रेस को यूआरएल के रूप में भी जाना जाता है। ओके, क्वेश्चन नंबर सिक्स है, आईएसडीएन का मतलब क्या है? इसमें आईएसडीएन की फुल फॉर्म बता दी है आपको, इंटरनेट सेवा डिजिटल नेटवर्क, इंटरनेट इंटरफेस सेवाएं डिजिटल नेटवर्क, एकीकृत सेवा डिजिटल प्रसार या इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो राइट ऑप्शन है वो सी है। ठीक है, इंग्लिश में ज़रूर देख लीजिए कि इंटीग्रेटेड सर्विस डिजिटल नेटवर्क। कभी-कभी क्वेश्चंस आ जाता है ऐसे, और ऐसे ही अब क्वेश्चंस आते हैं कि आईएसडीएन में डी क्या है, एन क्या है, एस क्या है। ओके, मोस्टली पूरी फुल फॉर्म अब कम ही पूछते हैं, एक पर्टिकुलर वर्ड की फुल फॉर्म, एक पर्टिकुलर वर्ड की मीनिंग पूछ लेते हैं। ओके, तो आईएसडीएन की फुल फॉर्म क्या है? Integrated service digital network.
क्वेश्चन नंबर सेवन देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा एक सर्च इंजन नहीं है? तो यहाँ पर सर्च इंजन नहीं है वो पूछा है, तो गूगल, याहू, अल्टाविस्टा, ऊपर के सभी। तो यहाँ पर एक मिस्टेक हुई है, यहाँ पे नन ऑफ the none होगा, ठीक है। जब आपको पीडीएफ दी जाएगी तो यहाँ पर ठीक कर दिया जाएगा, इसमें आप डी लगाइएगा क्योंकि ये सभी जो है वो सर्च इंजन की श्रेणी में आते हैं। ओके, क्वेश्चन नंबर एट देखते हैं, ये यहाँ पे गलत है। ओके, अब देखिए क्वेश्चन नंबर एट को इन डैश को इंटरनेट पर दस्तावेज खोजने और पुनः प्राप्त करने के वितरण के लिए डिज़ाइन किया गया है। तो किसको पुनः प्राप्त करने के लिए डिज़ाइन किया गया है? वेरोनिका। ओके, वेरोनिका को इंटरनेट पर दस्तावेज खोजने और पुनः प्राप्त करने के वितरण के लिए डिज़ाइन किया गया है। इस तरह के क्वेश्चंस भी आपसे पूछे जा सकते हैं, ठीक है। क्वेश्चन नंबर नाइन है, निम्नलिखित में से कौन सा उपकरण स्टार टोपोलॉजी पर आधारित वायर्ड लैन का हिस्सा नहीं हो सकता? तो इसमें देखिए स्विच है, रिपीटर है, हब है, रूटर है। तो इन चारों में से कौन सा राइट ऑप्शन है? हब, ठीक है। जो हब है उसको स्टार टोपोलॉजी पर आधारित वायर्ड लैन के हिस्से में नहीं जोड़ा जा सकता है। ओके, क्वेश्चन नंबर टेन है, किसी भी नेटवर्क पर इंटरनेट एक्सेस के लिए कौन सा प्रोटोकॉल स्थापित करना आवश्यक है? तो T C P I P, telnet, I P X, S P X या नेट बी ई यू आई, ठीक है। तो इन चारों में से जो राइट ऑप्शन है वो ऑप्शन ए है। T C P I P network पर इंटरनेट एक्सेस करने के लिए आप प्रोटोकॉल स्थापित करने की ज़रूरत होती है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर इलेवन, आरटीई अधिनियम 2009 कहता है, यहाँ से आपके एक्ट के क्वेश्चन स्टार्ट हुए हैं। आरटीई अधिनियम 2009 कहता है कि निर्दिष्ट आयु वर्ग के सभी बच्चों को अपने पड़ोस के स्कूलों में प्रवेश पाने का अधिकार है, ठीक है। इस, इस प्रिंसिपल को क्या कहा जाता है, इसको क्या कहा जाता है, ये पूछा गया है। तो अनिवार्य प्रवेश कहा जाता है, स्कूली शिक्षा का अधिकार कहा जाता है, निःशुल्क शिक्षा का अधिकार कहा जाता है, या नाइबरहुड स्कूल यानी पड़ोस के स्कूल कहा जाता है। तो इस सिद्धांत को कहा जाता है पड़ोस के स्कूल। ओके, भारत में बच्चों के लिए राष्ट्रीय नीति पहली बार कब बनाई गई थी? तो जो नेशनल पॉलिसी है वो बच्चों के लिए कब बनाई गई है ये बताना है। इसका जो राइट ऑप्शन है वो 1974 है। इसमें फर्स्ट टाइम बच्चों के लिए नेशनल पॉलिसीज़ डेवलप की गई थी, बनाई गई थी। ओके, कौन सा दस्तावेज भारत में बाल नीति के लिए मार्गदर्शक ढांचे के रूप में कार्य करता है? भारत का संविधान, बच्चों के लिए राष्ट्र, राष्ट्रीय नीति, किशोर न्याय अधिनियम, शिक्षा का अधिकार अधिनियम। तो क्वेश्चन नंबर थर्टीन का राइट ऑप्शन यहाँ पर सी है कि जो किशोर न्याय अधिनियम है वो बच्चों की बाल नीति के मार्गदर्शन ढांचे के रूप में कार्य करता है।
क्वेश्चन नंबर 14 देखिए कि भारत में बच्चों के लिए राष्ट्रीय नीति का प्राथमिक उद्देश्य क्या है? National policy for children in India, इसका जो प्राइमरी ऑब्जेक्टिव बताना है, सभी बच्चों के लिए अनिवार्य शिक्षा सुनिश्चित करना, 5 वर्ष से कम उम्र के बच्चों को निःशुल्क स्वास्थ्य सेवाएं प्रदान करना, देश में सभी बच्चों के अधिकारों और अधिकारों की रक्षा करना और उन्हें बढ़ावा देना, कुपोषित बच्चों को पूरक पोषाहार उपलब्ध कराना। तो राष्ट्रीय शिक्षा, राष्ट्रीय नीति का प्राथमिक उद्देश्य यहाँ पर है देश के सभी बच्चों के अधिकारों की रक्षा करना और उन्हें बढ़ावा देना, ठीक है, जिसमें सारे ही अधिकार आ गए, अनिवार्य शिक्षा भी आ गई, उनके स्वास्थ्य से संबंधित, कुपोषित बच्चों को पूरक पोषाहार से संबंधित जितने भी अधिकार हैं वो सारे ही इसमें इंक्लूड हो गए हैं। ओके, क्वेश्चन नंबर 15, भारत में बाल नीतियाँ बनाने और लागू करने के लिए कौन सा मंत्रालय जिम्मेदार है? महिला एवं बाल विकास मंत्रालय, शिक्षा मंत्रालय, स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्रालय या सामाजिक न्याय और अधिकारिता मंत्रालय। तो बच्चों के लिए जो नीतियाँ बनती हैं उनके लिए सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट मंत्रालय होता है महिला एवं बाल विकास मंत्रालय। वह सारी नीतियाँ बच्चों से रिलेटेड और महिलाओं से रिलेटेड जो नीतियाँ हैं उनको बनाता है। ओके, नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 16, बच्चों के लिए राष्ट्रीय नीति 1986 प्रारंभिक बचपन की देखभाल और शिक्षा के महत्व पर जोर देती है। तो ये भी लाइन याद रखिएगा, ठीक है, कि प्रारंभिक बचपन की देखभाल और शिक्षा के महत्व पर कौन सी राष्ट्रीय नीति जोर देती है, तो 1986 वाली। ओके, इस श्रेणी के अंतर्गत कौन सा आयु आयु वर्ग शामिल है? तो क्वेश्चन नंबर 16 का जो राइट ऑप्शन है वो ए है। इसके अंतर्गत 0 से 6 वर्ष के बच्चों के बारे में बात की गई है। नेक्स्ट बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 17, एकीकृत बाल विकास सेवाएं आईसीडीएस भारत में बाल नीति का एक महत्वपूर्ण घटक है। आईसीडीएस कब लॉन्च किया गया था? 1956 में, 1974 में, 2000 में या 1975? तो क्वेश्चन नंबर 17 का जो राइट ऑप्शन है वो डी है। एकीकृत बाल विकास सेवाएं आईसीडीएस को भारत में 1975 में लागू किया गया था। ठीक है, आईसीडीएस कार्यक्रम का उद्देश्य भारत में किस समूह के पीएफ लोगों के किस समूह के पीएफ लोगों के स्वास्थ्य और पोषण में सुधार के लिए सेवाओं का एक पैकेज प्रदान करता है। तो किसके लिए होता है? प्रेग्नेंट औरतों के लिए, किशोरियों के लिए, 6 वर्ष से कम उम्र के बच्चे के लिए या ऊपर के सभी। तो इसका जो राइट ऑप्शन है वो डी है कि इसमें बच्चों के साथ ही साथ किशोरियों और प्रेग्नेंट औरतों को भी इसमें शामिल किया गया है और आईसीडीएस इन सभी के लिए वर्क करता है। ओके, नेक्स्ट है बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ अभियान भारत सरकार द्वारा बच्चों से संबंधित किस विशिष्ट मुद्दे के समाधान के लिए शुरू किया गया था? बाल श्रम के लिए, बाल विवाह के लिए, कन्या भ्रूण हत्या या शिशु हत्या, बच्चों का अवैध व्यापार। तो बेटी बचाओ का अर्थ ही ये क्या हो गया यहाँ पर कि कन्या भ्रूण हत्या एवं शिशु हत्या को में कमी लाने के लिए इस अभियान को लागू किया गया था, शुरू किया गया था। ओके, नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी ट्वेंटी, राष्ट्रीय बाल स्वास्थ्य कार्यक्रम आरबीएसके राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन एनएचएम के तहत शुरू किया गया एक बाल स्वास्थ्य जांच कार्यक्रम है। तो इस लाइन को भी आप लोग नोट कर लीजिएगा, इस कार्यक्रम के अंतर्गत किस आयु वर्ग को शामिल किया गया है। तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी का जो राइट ऑप्शन है वो ए है कि ज़ीरो से अठारह वर्ष के बच्चों को इसके अंतर्गत रखा गया। ओके, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन, यहाँ से आपका एडमिनिस्ट्रेटिव एप्टीट्यूड का पार्ट स्टार्ट होता है। एक छात्रावास पर्यवेक्षक को छात्रावास परिसर में कथित बदमाशी के मामलों को कैसे संभालना चाहिए? कि यदि शिकायत अफवाहों पर आधारित है तो उस पर ध्यान ना दें। देखिए, कोई भी शिकायत कैसी भी आए, चाहे अफवाह हो या नॉर्मल हो, आपको उस पर ध्यान देना बहुत ज़रूरी है। तो ये बिल्कुल यहाँ पर गलत है। पूरी जांच कराएं और उचित कार्यवाही करें। इसमें शामिल छात्रों को सूचित करें और उन्हें आपस में इसका समाधान करने दें। तो आपस में बच्चे क्या बड़े भी अपना समाधान कभी-कभी नहीं निकाल पाते हैं। घटना की सूचना देने वाले व्यक्ति को परेशानी पैदा करने के लिए दंडित करें। तो घटना की सूचना देना बहुत ज़रूरी है, तभी तक, तभी आपके पास तक इन्फॉर्मेशन पहुंच पाएगी। अगर आप उसको दंडित कर देंगे तो आगे अगर कोई भी इस तरह की घटना होती है तो आप तक इन्फॉर्मेशन नहीं आएगी। तो ये भी गलत है। इसका जो राइट ऑप्शन है वो बी है कि जो भी कंप्लेंट आपके पास आती है उसकी पूरी जांच कराएंगे और उचित कार्यवाही करेंगे। ओके, नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू, छात्रावास के निवासियों के बीच समुदाय और सौहार्द की भावना को प्रोत्साहित करने के लिए निम्नलिखित में से कौन सा उपयुक्त दृष्टिकोण है? तो उपयुक्त दृष्टिकोण बताना है समुदाय और सौहार्द की भावना को प्रोत्साहित करने के लिए। तो ऑप्शन ए देखते हैं, संघर्षों से बचने के लिए विभिन्न पृष्ठभूमि, विभिन्न पृष्ठभूमियों के छात्रों को अलग-थलग किया गया। छात्रों के भाग लेने के लिए नियमित सामाजिक कार्यक्रमों और गतिविधियों की व्यवस्था करेंगे। अनुशासन बनाए रखने के लिए सख्त नियम और कर्फ्यू लगाएंगे। छात्रों को आत्मनिर्भर बनने में मदद करने के लिए व्यक्तिवाद को प्रोत्साहित करेंगे। ठीक है, तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू का जो राइट ऑप्शन है वो बी है कि छात्रों को भाग लेने के लिए नियमित सामाजिक कार्यक्रम और गतिविधियों की व्यवस्था करेंगे। ठीक है, बच्चे अपने आप काफ़ी कुछ सीख लेते हैं, बट उनको एक्सपोज करने के लिए, उनको सिखाने के लिए कि हाँ भाई आपने जो भी सीखा है उसको कैसे एक्सप्रेस करेंगे लोगों के सामने, तो सामाजिक जो आपकी गतिविधियाँ होती हैं उनको करना बहुत ज़रूरी है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री, निम्नलिखित में से कौन सा छात्रावास वार्डन के कर्तव्यों का हिस्सा नहीं है? तो जो नहीं है वो बताना है। नियमित कक्ष निरीक्षण करना, तो ये तो हिस्सा है। व्यक्तिगत और शैक्षणिक मुद्दों में छात्रों की सहायता करना, ये भी हिस्सा है। छात्रावास कार्यक्रमों की योजना बनाना और आयोजन करना, तो ये भी हिस्सा है। ठीक है, स्कूल के पाठ्यक्रम को डिज़ाइन करना, तो छात्रावास वार्डन स्कूल के पाठ्यक्रम को डिज़ाइन नहीं करता है। ठीक है, तो ट्वेंटी थ्री का राइट ऑप्शन यहाँ पर डी हो जाता है।
नेक्स्ट है ट्वेंटी फोर, छात्रावास में चिकित्सा आपातकाल की स्थिति में वार्डन को सबसे पहले क्या करना चाहिए? हॉस्टल प्रबंधन को सूचना देंगे, छात्र के माता-पिता या अभिभावकों को बुलाएंगे, प्राथमिक चिकित्सा प्रदान करें और यदि आवश्यक हो तो चिकित्सा सहायता के लिए कॉल करें। स्थिति पर ध्यान न दें क्योंकि ये वार्डन की जिम्मेदारी नहीं है। देखिए वार्डन की सबसे ज़्यादा ही जिम्मेदारी इसमें बनती है, तो ये तो गलत है। एंड अगर कोई भी बच्चे को कोई भी प्रॉब्लम आती है तो सबसे पहले उसको फर्स्ट एड दी जाएगी एंड अगर ज़रूरी होगा तो उसको हॉस्पिटलाइज भी किया जाएगा, ठीक है। बाद में आप उनके माता-पिता अभिभावकों को भी इंफॉर्मेशन देंगे, लेकिन सबसे पहली प्राथमिकता यहाँ पर यह है कि उसको फर्स्ट एड प्रोवाइड कराई जाए, ठीक है। तो ट्वेंटी फोर क्वेश्चन का राइट ऑप्शन यहाँ पर सी है। नेक्स्ट है ट्वेंटी फाइव, छात्रावास समिति की बैठक के दौरान आमतौर पर किन विषयों पर चर्चा की जाती है? शहर में खेल आयोजन, होटल में रखरखाव के मुद्दे, लोकप्रिय फिल्में और टीवी शो, छात्रों में फैशन का चलन। तो यहाँ पर देखिए ट्वेंटी फाइव का राइट ऑप्शन क्या है? बी, ठीक है। जो हॉस्टल है, सॉरी यहाँ पर हॉस्टल होगा, होटल नहीं होगा, ओके। तो हॉस्टल के रखरखाव के जो मुद्दे हैं ये छात्रावास समिति की बैठक में चर्चा के विषयों के अंतर्गत आता है, ठीक है। प्रबंधन के चौदह सिद्धांत किसने दिए हैं? तो ये कोई नहीं, मतलब इसमें से जो ऑप्शन है उनमें से कोई भी नहीं है, ठीक है। निम्नलिखित में से कौन बाह्य समन्वय का उदाहरण है? टीम के सदस्यों के बीच संचार, एक विभाग के भीतर सहयोग, आपूर्ति और ग्राहकों के साथ बातचीत, उपरोक्त में से में एक से अधिक। तो इसमें बताइए ट्वेंटी सेवन का जो राइट ऑप्शन है वो सी है कि आपूर्ति और ग्राहकों के साथ में बातचीत करना बहुत ज़रूरी है, ठीक है। ट्वेंटी एट है, प्रबंधन के निम्नलिखित में कौन सा सिद्धांत कहता है कि समान उद्देश्य वाली गतिविधि के समूह के लिए एक हाथ और एक योजना होनी चाहिए? ठीक है, तो आदेश की समानता, काम का विभाजन, दिशा की एकता या केंद्रीकरण। ट्वेंटी एट का जो राइट ऑप्शन है वो सी है कि यूनिटी ऑफ डायरेक्शन होना चाहिए, ठीक है। आप अकेले कुछ नहीं कर सकते हैं, आपके साथ में और लोग भी होने चाहिए। प्लानिंग के अकॉर्डिंग ही काम अगर करेंगे तो वो अच्छे से मैनेज होता है। ट्वेंटी नाइन है, संचालन, संचालन प्रबंधन की जिम्मेदारी में शामिल है। तो उनकी जिम्मेदारी में क्या-क्या शामिल है? योजना बनाना, आयोजन करना, स्टाफिंग करना, नेतृत्व करना और नियंत्रण करना। डिजाइनिंग एवं संचालन, योजना बनाना, आयोजन करना, स्टाफिंग करना, खरीद करना और समीक्षा करना, पूर्वानुमान लगाना, डिजाइन करना, योजना बनाना, आयोजन करना और नियंत्रित करना। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको मार्क कर लीजिएगा। राइट ऑप्शन इसका ए है, ओके, कि जो संचालन प्रबंधन के लिए प्रबंधक है वो योजना बनाएगा, उसका आयोजन करेगा, स्टाफिंग करेगा मतलब स्टाफ को मैनेज करेगा, नेतृत्व करेगा और नियंत्रण भी करेगा, ठीक है।
क्वेश्चन नंबर थर्टी, ये लास्ट क्वेश्चन है। शीर्ष प्रबंधन द्वारा योजनाओं और रणनीतियों के विकास को लागू करने और नियंत्रित करने के लिए प्रबंधन का कौन सा स्तर जिम्मेदार है? पर्यवेक्षी प्रबंधन, परिचालन प्रबंधन, माध्यमिक प्रबंधन या इनमें से कोई नहीं। तो इसके लिए जो राइट ऑप्शन है वो सी है। ठीक है, शीर्ष प्रबंधन की जितनी भी योजनाएं हैं, रणनीतियां हैं, उनके विकास के लिए, उनको नियंत्रित करने के लिए माध्यमिक प्रबंधन जिम्मेदार होता है। तो ये इंपॉर्टेंट थर्टी क्वेश्चंस थे आपके। एंड आप चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए जिससे सभी को बेनिफिट मिल पाए। Thank you so much for watching.